हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल zorba mobile पे। आज हमारे पास वीवो का x80 फ़ोन आया हुआ है, जिस जो कर्व स्क्रीन रहता है और उसका ग्लास जो है वो ब्रेक हो चुका है। तो किस तरीके से आप सिर्फ इसका ऊपर का जो ग्लास है वो रिप्लेस कर सकते हो, इसका पूरा डिटेल्स में मैंने वीडियो बनाया हुआ है। सबसे पहले हमें फ़ोन का जो बैक ग्लास है उसे ओपन कर देना होगा और पूरा फ़ोन जो है उसे स्क्रीन जो है उसको अलग करना होगा। और आपके पास अगर कोई भी फ़ोन हो, कौन कोई सी भी कंपनी का हो, Oppo, Vivo, one plus, M I, Huawei, जिसमें कर्व स्क्रीन लगती हो और उसका ऊपर का जो ग्लास है आगे का टच टच ग्लास वो ही सिर्फ ब्रेक हो जाता है, तो आप हमारा कॉन्टैक्ट स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कर सकते हो। पूरे india से हमारे पास जो महंगे फ़ोन होते हैं वो रिपेयर के लिए आते हैं और हम रिपेयर करके वापस आपके एड्रेस पे उसकी डिलीवर करते हैं। इस तरीके से फ़ोन को सबसे पहले हमें उसकी डिसेंबलिंग करनी पड़ती है। ये मदरबोर्ड है इसका, बैटरी रिमूव कर दिया, मदरबोर्ड भी रिमूव किया है। ये फ्लैक्स है इसका, चार्जिंग, जो भी छोटे पार्ट्स आते हैं इसमें, इसमें से सबको हमने अलग कर दिया है और ये सिर्फ स्क्रीन है और इसका ग्लास जो है वो इस तरीके से अलग किया जाता है। उसके कॉर्नर्स जो है सबसे पहले हमें उसको कट करना पड़ता है और छोटे पीसीस और ये सिलिकॉन जो ग्लू जो कॉर्नर में लगी आती है उसे रिमूव करना पड़ता है। टेम्परेचर जो है इसका 82 से 85 आप रख, सेट कर सकते हो और इस तरीके से आपको 0.02 एम एम वाली वायर इस पर चलानी होगी। बहुत ही आसान तरीका है ये रिमूव करने का। ये स्क्रीन से जो ग्लास है वो बिल्कुल सही तरीके से अलग हो चुका है और ये हमने without any chemical glue clean कर दिए और उसके बाद हमने सिर्फ 530 क्लीनर से स्क्रीन को क्लीन किया है। और ये आउट फ्रेम का प्रोसेस है। आप ये ट्रेनिंग लेना चाहते हो तो हमारा कांटेक्ट ज़रूर करें। बहुत ही अच्छी तरीके से हम आपको एज ग्लास रिप्लेस करना सिखाएंगे, जिससे कोई भी रिस्क, रिस्क जो है वो नहीं रहेगा। और हमें ये ग्लास जो है उसकी पंचिंग करनी होगी। वाई एम जे मशीन में हम इसको लेमिनेशन करते हैं। ये ग्लास की जो ओ सी ए पेपर है उसको रिमूव कर दिया है और स्क्रीन जो है उसका कैमरा होल जो है उसे सेट करके हमें अलाइनमेंट करनी होती है, बिल्कुल इस तरीके से। और पीछे वाला जो बेल्ट का हिस्सा होता है उसे हमने थोड़ा बाहर की ओर रखा हुआ है।
ये पूरा ग्लास फिट करने का प्रोसेस है। स्क्रीन हमने सही तरीके से सेट किया है और वाई एम जे मशीन के मोल्ड के ऊपर रखा हुआ है इसको। और बिल्कुल मैनुअल मोड में हमने इसकी पंचिंग की है, ये वैक्यूम स्टार्ट किया है। वैक्यूम का जो मीटर है वो हंड्रेड आ जाए, उसके बाद आपको इसे जो इसका सिलेंडर है उसे डाउन करना होता है। पहली बारी में हम उसे ग्लास पे सिर्फ टच करते हैं, थोड़ा हीट होने देते हैं और उसके बाद हमें उसकी फाइनली पंचिंग करते हैं इस तरीके से, बिल्कुल मैनुअल मोड में। ये प्रोसेस जो है वो ख़त्म हो चुका है और ये स्क्रीन जो है हमारी इस पर ग्लास सही तरीके से फिट हो चुका है। इसके बाद ये बबल रिमूविंग प्रोसेस है, दो मिनट या दस मिनट के लिए आप उसे अप्लाई कर सकते हो। और इसके बाद प्रोसेस आता है यूवी क्योर का, वो भी दो मिनट के लिए करना ज़रूरी होता है। उसके बाद हमें स्क्रीन जो है वो फ़ोन में फिट कर दिए। तो इसी तरीके से फ़ोन जो है उसकी रिपेयरिंग की जाती है सिर्फ टच ग्लास की। अगर आपके पास ऐसे कोई फॉल्ट है फ़ोन में जो स्क्रीन सही दिख रही है और टच स्क्रीन जो है वो बिल्कुल सही वर्क कर रहा है, तो आप हमारा कांटेक्ट ज़रूर कर सकते हो। इसके लिए पूरा फोल्डर या स्क्रीन कॉम्बो चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती, बहुत ही लो कॉस्ट में इसकी रिपेयरिंग होती है। इस तरीके से फाइनली हमने फ़ोन जो है उसे फिट कर दिया है। और ये ग्लास रिप्लेसमेंट का जो वर्क है आप सीखना चाहते हो तो आप हमारा कांटेक्ट ज़रूर कर सकते हो। पूरे india से और india बाहर से भी हमारे पास स्टूडेंट है ये काम सीखने के लिए। ये फ़ोन जो है उसकी फाइनली टेस्टिंग है, ये ये फ़ोन जो है वो रेडी हो चुका है। कैसी लगी आपको ये वीडियो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप महँगे स्मार्टफोन यूज़र हो तो आपको कभी ना कभी हमारी ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। बहुत ही जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.